Hello everyone, this is Archana Sandhu. Welcome back to my channel Archana PTE Classes. Hope you all are fine. Today I have come with a new task of speaking, which is retell lecture. This is an essential task not only for speaking but listening too, क्योंकि इसका जो स्कोर है वो लिसनिंग में भी जाता है। इस टास्क में जैसे आपको नाम से ही पता चल रहा है retell lecture, आपको एक लेक्चर सुनाई देगा जो एक से डेढ़ मिनट के करीब होगा। समटाइम्स लेक्चर जो है कभी-कभी एक से कम मिनट के लिए भी होता है, मतलब 40 सेकेंड या फिर हो सकता है 50 सेकेंड, इसके अराउंड भी होता है। बट जो इन मोस्ट केसेस जो लेक्चर आता है, retell lecture आता है, वो एक से डेढ़ मिनट के करीब ही होता है। ये एग्जाम में आपको एक या दो आते हैं। तो इसमें आपको क्या करना है, I would like to share some information about the task description first. What is it, what to do in it and how to do it in order to get good marks. इसमें आपको क्या होता है, सबसे पहले आपको एक लेक्चर सुनाई देगा। लेक्चर स्टार्ट होने से पहले थ्री सेकेंड आपका जो है एक टाइम, आफ्टर that जब लेक्चर खत्म हो जाएगा उसके बाद आपको टेन सेकेंड जो है प्रिपरेशन टाइम मिलता है। जो तीन सेकेंड है उसमें आपने मेक श्योर आप अपने नोटपैड और मार्कर, नोटपैड और मार्कर अपना तैयार रखें, मतलब रेडी रहें कि जो भी आपने लेक्चर में सुना है उसके आपको नोट्स बनाने होते हैं। और जो लेक्चर खत्म होने के बाद टेन सेकेंड होता है उसमें आपको प्रिपरेशन करनी होती है, what will you speak in your answer. मतलब कि जब रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी तो आपने अपना आंसर जो है वो उस, उस टाइम में आपने प्रिपेयर करना है कि आपको क्या बोलना है। Once you have completed your answer, जब आप अपना आंसर कंप्लीट कर देंगे उसका जो टाइम होता है फोर्टी सेकेंड का टाइम होता है, आपको आंसर जो देना होता है विद इन फोर्टी सेकेंड में आपको अपना आंसर जो है कंप्लीट करना होता है। जब आप अपना आंसर कंप्लीट कर देंगे तो आपको उसको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। इसका जो मार्किंग क्राइटेरिया है, ओरल फ्लुएंसी के फाइव मार्क्स होते हैं, प्रोनाउंसिएशन के भी फाइव मार्क्स होते हैं और कंटेंट के भी फाइव मार्क्स होते हैं। ओरल फ्लुएंसी मीन्स आपको अपना जब आप आंसर दे रहे हैं तो बिल्कुल भी आपको हेजिटेट नहीं होना, कोई भी लॉन्ग पोजेज नहीं लेने हैं और ना ही आपको अपने आप को रिकरेक्ट करना है, और मेक श्योर रेपिटेशन भी ज्यादा ना हो। अगर इन बिटवीन जब आप अपना आंसर कर रहे हैं वाइल आंसरिंग हेजिटेट होते हैं तो उसका जो बैड इफेक्ट है वो ओरल फ्लुएंसी पे पड़ता है, उसकी जो मार्क्स की डिडक्शन होती है ओरल फ्लुएंसी की होती है। तो मेक श्योर आप बिल्कुल भी हेजिटेशन, फंबलिंग वगैरह जब भी आप आंसर कर रहे हैं इसका तो ना करें।
The second one is pronunciation. Pronunciation में ये है कि आपको अपना नेचुरल वे यूज करना है, नेचुरल वे से ही आपको आंसर देना है। और इसमें स्पीड का भी है कि स्पीड आपको ज्यादा फास्ट नहीं करनी, ना ही ज्यादा स्लो रखनी है। जो नेचुरली आप स्पीड करते आ रहे हैं स्पीकिंग में, वही स्पीड आपको मेंटेन रखनी है। और क्लियरली आपको बिल्कुल क्लियरली अपने वर्ड्स को प्रोनाउंस करना है। पूरा आपका जो मतलब आपने पूरे जो वर्ड्स हैं पूरे अच्छी तरीके से बोलने हैं, ये नहीं कि आप मुंह में बोल रहे हैं और वर्ड्स आपके जो मर्ज हो रहे हैं, क्योंकि प्रोनाउंसिएशन का मतलब ही यही है कि आपके जो वर्ड्स हैं पूरे क्लियर सुनाई दे कंप्यूटर को, तो कंप्यूटर जो है उसमें आपको फुल मार्क्स देगा प्रोनाउंसिएशन पे। The third thing is that content, which is very important. In this task content plays a major role. मतलब कि अगर आप कंटेंट ज्यादा से ज्यादा इसमें पिक करते हैं तो इसका सीधा जो स्कोर है वो लिसनिंग को जाता है। इसका मैक्सिमम मार्क्स जो है लिसनिंग को जाते हैं। अगर ये जैसे retell lecture है 15 मार्क्स का है तो 5 मार्क्स जो है इसके सीधा लिसनिंग को जा रहे हैं और 10 मार्क्स जो है इसके स्पीकिंग में रहते हैं, जो ओरल फ्लुएंसी और प्रोनाउंसिएशन पे आपको दिए जाते हैं। Now I would like to share with you the tips. Tips जो हैं इसके, इसमें आपको क्या करना है, जैसे एक बार आप retell lecture सुनेंगे, लेक्चर आपने सुन लिया, जो 10 सेकेंड है उसमें आपने जो प्रिपरेशन करनी है कि आपको क्या बोलना है। 10 सेकेंड बहुत थोड़ा टाइम है, तो इसमें आपने कोशिश करनी है वाइल प्रिपेयरिंग द नोट, जब आप नोट्स बना रहे हैं तो आपने करना क्या है, अगर तो आप फ्रेजेस पिक कर सकते हैं या सेंटेंस पिक कर सकते हैं। सेंटेंस आपने बहुत लॉन्ग पिक नहीं करना, अगर आप लॉन्ग पिक करेंगे तो मे बी अगले वाला जो पार्ट है वो आपका रह जाए, जो मतलब मेन कीवर्ड्स हैं वो आपके रह सकते हैं। तो आपने क्या करना है, फ्रेजेस पिक करने हैं। फ्रेजेस पिक करने की कोशिश करनी है। फ्रेजेस होते हैं 5 टू 6 वर्ड्स जो मीनिंग मतलब मीनिंगफुल वर्ड्स हो वो आपने पिक करने हैं। जैसे ही आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हुई, लेक्चर स्टार्ट हुआ, साथ के साथ आपने नोट्स बनाने शुरू कर देने हैं, क्योंकि बाद में जो है किसी को मतलब ऐसे याद नहीं रहता कि बाद में स्पीकर ने क्या बोला होगा लेक्चर में। तो मेक श्योर कि आपने जो साथ के साथ ही नोट्स बनाने हैं। आपने जब नोट्स आप बना रहे होंगे तो कोशिश करनी है कि जितना भी आपको सुनाई दे रहा है, जो भी वर्ड्स आपको सुन रहे हैं, कीवर्ड्स आपको सुन रहे हैं, वो सारे आपने नोट करने हैं। सबसे बड़ी बात, इसमें कोई ग्रामर चेक नहीं होगी, ना ही इसमें आपको वोकैबुलरी वर्ड्स उठाने की कोशिश करनी है। अगर आपको हेजिटेशन होती है कोई लॉन्ग वर्ड बोलने में या कोई मुश्किल वर्ड बोलने में या वोकैबुलरी वर्ड बोलने में, तो मेक श्योर आप सिंपल और इजी वर्ड्स उठाएं ताकि आप इजीली से अपने आंसर को बोल सकें।
अगर आप मुश्किल वर्ड उठाते हो तो आप उसमें हेजिटेट हो सकते हो और हेजिटेट होके तो पॉजेस काफी ज्यादा आ जाएंगे। तो इस करके आपको सिंपल और इजी वर्ड्स, की वर्ड्स उठाने हैं, की वर्ड्स पे आपको ज्यादा ध्यान देना है, क्योंकि कंप्यूटर ने जो चेक करना है, कंप्यूटर के पास कोई पर्टिकुलर आंसर नहीं है इसे चेक करने के लिए। कंप्यूटर में सिर्फ कीवर्ड्स होंगे, कंप्यूटर ने उन कीवर्ड्स को मैच करना है और आपको स्कोर देना है। तो ज्यादा से ज्यादा आपको कंटेंट उठाना है, ज्यादा से ज्यादा आपको कीवर्ड्स उठाने हैं। इन केस अगर आपसे फ्रेज नहीं पिक हो रही है या सेंटेंस नहीं पिक हो रहा तो आप ग्रुप ऑफ वर्ड्स उठा सकते हो, two three words, two three words करके आप पिक कर सकते हो। इसमें आपको अपनी राइटिंग की जो स्पीड है थोड़ी फास्ट रखनी पड़ेगी, क्योंकि फास्ट रखोगे तो ही आप ज्यादा से ज्यादा जो है कंटेंट कंटेंट पिक कर सकते हो और उसमें ज्यादा से ज्यादा आप नोट्स बना सकते हैं। और इसमें एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगी, retell lecture आपको ऑडियो वाला भी आ सकते हैं, वीडियो वाले भी आ सकते हैं। तो जो आपकी वीडियो है, मतलब अगर वीडियो स्टार्ट हो जाती है तो आपने डिस्ट्रैक्ट नहीं होना, आपने कंसंट्रेट रखना है अपनी लिसनिंग पे, लिसनिंग पे पूरी कंसंट्रेशन रखनी है ताकि आप ज्यादा से ज्यादा जो है नोट्स बना सकें। अगर आप वीडियो से डिस्ट्रैक्ट होते हो तो मेक श्योर कि आपका जो सारा कंटेंट है वो आप लूज कर दोगे और आपको समझ नहीं आएगा आप क्या पिक करें। इसमें आप शॉर्ट फॉर्म्स और एब्रीवेशंस भी पिक कर सकते हैं, एब्रीवेशन का यूज कर सकते हैं आप। इसमें आपको करना क्या है, जैसे अब ग्लोबलाइजेशन पर कोई लेक्चर है तो आप बार बार ग्लोबलाइजेशन लिखने की बजाय एक बार ही आपने ग्लोबलाइजेशन लिख दिया और सेकंड में अगर आप ग्लोबलाइजेशन वर्ड पिक कर रहे हो और उसके साथ कोई और दो तीन वर्ड्स पिक कर रहे हो तो उसको आप जी कैपिटल में लिख सकते हैं, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि ये ग्लोबलाइजेशन ही है। जैसे एयर पोल्यूशन पे है कोई लेक्चर तो फर्स्ट में आप एयर पोल्यूशन लिख देंगे। एयर पोल्यूशन वैसे भी आपको याद रहेगा क्योंकि जो भी लेक्चर बेस्ड जो भी टॉपिक होता है जिसपे बेस्ड होता है लेक्चर, तो वो जो स्पीकर है वो तीन या चार बारी, थ्री और फोर टाइम्स उसको रिपीट करेगा ही। तो आप उसकी जगह ए आर लिख सकते हैं, ए पी लिख सकते हैं, एयर पॉल्यूशन, कि नेक्स्ट में अगर आप एयर पोल्यूशन के बारे में कुछ भी लिखना चाहते हैं तो एपी लिख सकते हैं, ताकि वो आपको जो है कीवर्ड, जो आपकी ये वर्ड्स हैं वो आपको याद रहे, शॉर्ट फॉर्म्स आप लिख सकते हो। तो इसमें आप यूज कर सकते हो शॉर्ट फॉर्म्स का और एब्रीवेशंस का, ताकि आपकी जो है जो आप नोट्स बना रहे हैं उसमें फास्ट हो जाए एक तो स्पीड, और ऊपर से आप ज्यादा से ज्यादा जो कंटेंट है, ज्यादा से ज्यादा वर्ड्स है पिक कर सके और आपका लिसनिंग में भी अच्छा स्कोर आए। समटाइम्स पिक्चर वाले भी आपके पास जो है retell lecture आते हैं जिसमें कंटेंट दिया होता है, तो आप उन कंटेंट्स का, उन कीवर्ड्स का भी यूज कर सकते हैं। जब आप अपना आंसर दे रहे हैं तो उनसे आपको हेल्प मिल जाएगी। उन पिक्चर में से आप कंटेंट भी, आप कंटेंट की हेल्प ले सकते हैं, वो भी पिक कर सकते हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट उसमें कीवर्ड्स होते हैं, तो वो भी आपको हेल्प कर देगा कीवर्ड्स की।
जैसे ये एग्जाम्पल के लिए कि ये retell lecture है, इसमें स्पीकर बोलेगा पहले, आपको जो जैसे वो बोल रहा है वाइल उसकी स्पीकिंग आपको जो है कंटेंट्स जो हैं वो आपको नोट करने हैं। इस तरीके से आपको ये सुनाई देगा एग्जाम में।
In today's session, we're going to look at an important concept in psychology, which is called the bystander effect. When there's an emergency situation in public, you'd hope that a person nearby would intervene and help. But actually, most people have a tendency to, well, do nothing. That's the bystander effect, essentially. And here's the interesting thing. The more people there are in an emergency situation, the less likely it is that anyone will actually intervene. There's an inverse relationship between the number of bystanders and the amount of help offered. So why is that? Well, researchers have identified something called diffusion of responsibility. Basically, everyone just assumes that someone else will take charge of the situation instead of them. And obviously, that can lead to potentially serious consequences. So that brings me to ways that this problem can be tackled. Of course, we should be educating people in school and workplaces about basic first aid and what to do in an emergency. That will give people more confidence, but that doesn't address the bystander effect. Basically, we have to minimize the diffusion of responsibility. And the best way of doing this is by getting people to imagine that they are the only person available to intervene. This gives them the responsibility, so they will be more likely to step in.
The bystander effect is when people who witness something that they could and should prevent end up taking no action at all. Research suggests that the higher the number of witnesses, the lower the probability that someone will try to intervene. Psychologists attribute this to diffusion of responsibility because in such situations, everyone is waiting for another person to take action.
There are ways that we can reduce the influence of the bystander effect. The key principle is to encourage people to imagine that they are the only person who can take action in a situation.
As a new student, there are many things that you can do to get a good start at university. Attending lectures is something that we expect all students to do. If you miss a lecture, though, or didn't quite understand the topic, or simply want to hear it again, you can watch a video recording of the lecture online. However, university life is very busy, and you won't have much time, so it's better to concentrate and take good notes when you do attend a lecture. If you make notes, it helps you to think about the important facts and ideas in the lecture, and writing these things down can help you to remember them. Again, there may be lecture notes available online, but making your own notes is much more valuable.
The lecture tells new students at university what they should do. The speaker says that students should go to lectures, but if they can't go to one, they can see a video of it online. It's better to go to lectures and take notes, though, because taking notes can help students remember important things from the lectures.
जैसे आपने यहाँ पे स्क्रीन पर देखा, अभी पहले तीन सेकंड लगे, तीन सेकंड स्टार्ट होने में लगे retell lecture को, और retell lecture के खत्म होने के बाद टेन सेकंड का टाइम चला जो प्रिपरेशन टाइम होता है। उन टेन सेकंड के बाद जो है आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी, आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी विद अ बीप, तो you will have to answer when the recording will start.
स्टार्टिंग में जब आप इस टास्क को करेंगे तो थोड़ा सा आपको हो सकता है कि थोड़ा सा टफ लगे, क्योंकि इसमें आपको सुनना है और वही चीज आपको जो है नोट बनाने हैं उसी चीज के। तो इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आपको एग्जैक्ट जो स्पीकर ने बोला है वही आपको जो है बोलना है अपने आंसर में। इसमें आपको क्या करना है, अपने वर्ड्स में अपने आंसर को देना है। तो इसमें कोई ग्रामर नहीं चेक होगी। तो जो भी आपने लिखा है, मेक श्योर जो भी आप लिख रहे हैं बिल्कुल क्लियर एंड क्लीन लिखें, ताकि जब आप आंसर दे तो इजीली उस चीज को आप रीड कर सकें। कई बार क्या होता है, कई स्टूडेंट्स क्या करते हैं, फास्ट फास्ट लिख लेते हैं बट बाद में उनको पता नहीं चलता कि वर्ड्स हमने कौन से लिखे हैं। तो मेक श्योर जब भी आप राइट कर रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, तो बिल्कुल क्लियर और क्लीन लिखें, ताकि जब आप रिकॉर्ड करें अपना आंसर वो इजीली से आप पढ़ सकें। क्योंकि प्रोनाउंसिएशन में अगर आ, आपका जो इसमें अगर आपने लिखा कुछ और है और बोल कुछ और दिया तो इसमें आपकी प्रोनाउंसिएशन में डिडक्ट हो सकते हैं मार्क्स। और कंटेंट में भी मे बी अगर जैसे कुछ और वर्ड लिखा और आप कुछ और ही बोल रहे हैं या आप थोड़े से हेजिटेट होके बोल रहे हैं तो, तो प्रोनाउंसिएशन में मार्क्स कट जाएंगे। अगर कंटेंट में अगर आप देखा जाए तो कोई और वर्ड लिखा और कोई और बोल रहे हैं तो वो कंटेंट के मार्क्स भी कटेंगे। तो मेक श्योर जो भी आप अपने नोट्स बना रहे हैं बिल्कुल साफ बनाएं, बिल्कुल क्लियर लिखें। जब भी आप अपना आंसर दें तो क्लियरली उसको इजीली आप उसको पढ़ सकें। इस टास्क के लिए अगर आप टेम्पलेट कोई यूज कर रहे हैं, टेम्पलेट इसमें थोड़ा सा आपको हेल्प कर देगा। इसमें जो सबसे ज्यादा जो रोल प्ले कर रहा है वो कंटेंट है। तो अगर टेम्पलेट के आप टू लाइंस भी बोलते हैं और कंटेंट ज्यादा बोलते हैं तो आपके लिए बहुत बेनिफिट है, आपका जो लिसनिंग में इसका फुल स्कोर जाएगा। तो मेक श्योर आप कंटेंट पे ज्यादा ध्यान दें और कंटेंट ज्यादा से ज्यादा इसमें आप पिक करें। इसमें सारे मैंने इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो शेयर किए हैं वीडियो में, तो आप इसी तरीके से अपनी प्रैक्टिस कीजिए और आपका इसमें बहुत गुड स्कोर आएगा और ये बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होंगे। If you like my video please like and subscribe my channel and follow my Insta to get more information. I hope जो भी मैंने आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताए हैं ये बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए। To more information you can subscribe my channel. Thanks for watching.